हेलो दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस करेंगे 24 अगस्त का जो पेपर अभी ओवर हुआ है सेकंड शिफ्ट का, उसके बारे में। तो यहाँ पर हम लोग जानेंगे कि आज क्वेश्चंस कैसे पूछे गए थे, डिफिकल्टी लेवल क्या है, साइंस के कहाँ से क्वेश्चंस आए हैं। तो बहुत सारे क्वेश्चंस हमें मिले हैं, अराउंड थर्टी क्वेश्चंस हमें मिले हैं। तो सारी चीज़ें आपको यहीं पर पता चल जाएगी और बाकी डिटेल में हम लोग तीनों शिफ्ट का शाम को आपके लिए लेकर आते हैं, तो वो वीडियो ना देखना भूलें। तो यहाँ पर देखिए, पहला क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया था। पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि इंदिरा गांधी ने किस वर्ष धन अवमूलन किया था, यानी in which year Indira Gandhi did money devaluation. ये आज आपके शिफ्ट में था, तो 1967 में इन्होंने मनी डिवैल्यूएशन किया था इंदिरा गांधी ने। उसके बाद आपका दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था कि यदि किरण को ध्रुव से गुजारा जाता है तो आपतित किरण और अपवर्तित किरण के बीच में क्या कोण होगा। यानी कि जब आप किसी रे को पोल के थ्रू पास कराते हैं तो एंगल बिटवीन इंसिडेंट रे और रिफ्रैक्टेड रे क्या होगा, तो दोनों का जो एंगल होगा वो सेम होगा, यानी कि इक्वल एंगल होगा। जैसे 30 डिग्री होगा इंसिडेंट रे तो रिफ्रैक्टिव रे भी 30 डिग्री होगा। तो ये थ्योरी रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जा रहे हैं, तो जरूर याद करिएगा थ्योरी रिलेटेड क्वेश्चंस। जैसे पूछा है कि in X Y gender chromosomes which is bigger, यानी कि एक्स वाई के लिंग गुणसूत्र में कौन सा बड़ा होता है। तो इसमें सभी को पता होगा जो बायो के स्टूडेंट हैं कि जो एक्स होता है ये कितना होता है, जैसे कि वाई होता है ये एक्स का एक तिहाई होता है, तो बड़ा कौन होगा, तीन गुना बड़ा होता है एक्स वाई से, तो एक्स का जो लिंग है क्रोमोसोम्स का वो बड़ा होगा, ये पूछा था। उसके बाद आप ये देखिए, ये आपको वैल्यू दे रखी थी, एक्स दे रखा था, एक्स का मान पूछा था आपसे। तो ये आपका क्या होता है, ये एन टू एच फोर होता है, तो इसका जो है एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर हो जाएगी। ये एक केमिकल है जिसका नेम मुझे अभी नहीं पता है गाइस, क्योंकि मैं थोड़ा सा केमिस्ट्री और बायो मुझे नहीं आती है, मुझे फिजिक्स, मैथ्स और रीजनिंग अच्छे से आती है, तो इसलिए इसका आप लोग सर्च कर लीजिएगा। एन एच फोर आपका एन टू एच फोर हो जाएगा, एक केमिकल कंपाउंड होता है N H two N two H four. उसके बाद देखिए इक्वेशन क्या है, इक्वेशन पूछी थी आपसे, ये दिया था खाली, ये आपकी इक्वेशन दी थी और आपको निकालना था, ये वाला बताना था। ऐसे ही इक्वेशन आपको दे दी जा रही है और ये आपको बताना था। जैसे दिया था two C H three C H two H दिया था, उसको ऑक्सीजन से रिएक्शन कराया तो आपका क्या बना, C H three C double O H बना। तो ये आपका कौन सा मिथनॉइक एसिड बना था, यही आपका मिथनॉइक एसिड का फॉर्मेशन का ये आपकी रिएक्शन है। तो यही आपके एग्जाम में पूछी गई है, तो जितनी रिएक्शन से इंपॉर्टेंट जो बनते हैं प्रोडक्ट्स वो ज़रूर याद करके जाइएगा। आगे हम लोग देखते हैं कि पूछा था कि ये आपसे रिएक्शन दी गई थी ए जी सी एल टू, तो ये किस में परिवर्तित हो गई, ए जी और सी एल में अलग अलग परिवर्तित हो गई। तो ये कौन सी रिएक्शन है, तो ये डीकम्पोजिशन रिएक्शन है, डिकम्पोज हो रहा है, जैसे जो चीज़ अलग हो जाएंगे प्रोडक्ट वो डिकम्पोजिशन रिएक्शन में जाएंगे। जैसे कि सिल्वर जो है क्लोरीन से अलग हो गया है तो वो डिकम्पोजिशन हो गया है। ऐसे ही केमिस्ट्री के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं, सेम यही क्वेश्चंस पूछे गए थे।
बाकी आपसे पूछा गया था बिश्नोई समुदाय किस राज्य में पाया जाता है, तो राजस्थान में बिश्नोई कम्युनिटी पाई जाती है। कहाँ पर? जो आपका थार मरुस्थल है, अधिकांश वहाँ पर पाए जाते हैं बिश्नोई कम्युनिटी के लोग। उसके बाद आपसे पूछा गया था कि जो नृत्यांजलि डांस फेस्टिवल है ये तमिलनाडु में तो मनाया जाता है, स्टेट आपसे नहीं पूछा गया था। बाकी आपसे पूछा गया था कि कौन से महीने में मनाया जाता है, तो फरवरी से मार्च के महीने में मनाया जाता है आपका नृत्यांजलि डांस फेस्टिवल। कौन से देवता को समर्पित है? तो आपके लॉर्ड शिव को, यानी कि भगवान शिव को समर्पित है नृत्यांजलि जो डांस फेस्टिवल है। आगे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आभासी और सीधा प्रतिबिंब किस दर्पण से बनता है, यानी कि वर्चुअल और इरेक्ट। मैंने कई बार आपको बताया है कि कॉन्केव मिरर अवतल, जो अवतल दर्पण है आपका, इसी में क्या होता है, आभासी, सीधा और आपका मैग्नीफाइड यानी कि डिमिनिश्ड, छोटी इमेज, डिमिनिश्ड यानी कि छोटी इमेज बनती है। कई बार एग्जाम्पल देके मैंने समझाया था कि जो कार्स होती हैं उनमें कॉन्केव मिरर्स लगे होते हैं, पीछे जो गाड़ी आती है कार बड़ी बड़ी, जैसे बड़ी सी कार आती है, कार है बड़ी सी, तो ये छोटी में हमको मिरर में दिखती है छोटी सी। तो ये क्या हुआ कि रियल तो है नहीं, रियल होती तो बड़ी सी दिखती, तो ये छोटी दिख रही है, वर्चुअल इमेज हो गई, आभासी हो गई। सीधी दिखेगी कार, उल्टी तो हमें अपने मिरर में दिखती नहीं है, हमें सीधी ही दिखती है, तो क्या हो गया, सीधी हो गई, डिमिनिश्ड यानी कि छोटी दिखती है। तो आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि देखिए ये सारे, अगर आपको डाउट हो रहा हो, आपको साइंस टफ लग रही है, बच्चे काफ़ी बता रहे हैं कि उनको साइंस टफ लग रही है, तो यहाँ पर आप देखिए rambaan हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें current affairs पूछा जा रहा है, जिसमें अपॉइंटमेंट से क्वेश्चन आ रहे हैं current affairs से। उसके बाद आपका वर्ल्ड वेटलैंड्स का थीम पूछा गया था आज, वो इंपॉर्टेंट डेज भी इसमें हैं करंट के। बाकी आपके जो वो है स्टेट की स्कीम्स हैं पूछी जा रही हैं, वो भी सारी चीज़ इंक्लूडेड है यहाँ पर। साइंस इंक्लूडेड है, थ्योरी रिलेटेड क्वेश्चंस आ रहे हैं, वो सारी चीज़ें डिजाइन करी गई है। जो नहीं इसमें इंक्लूडेड था वो हम लोग ने इंक्लूड कर दिया है पैटर्न को देखते हुए। तो काफ़ी अच्छी बुक है, इसको अपडेट कर दिया गया है इस पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो जिनको भी प्रॉब्लम हो रही है, जिनकी अभी लास्ट टाइम पे टेंशन है, तैयारी नहीं है, तो वो ये बुक रिकमेंड करूँगा मैं आप लोगों को कि एक बार देख के जरूर जाएँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। देखिए पूछा गया था भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को कब जोड़ा गया था, तो when was fundamental duties were added in Indian constitution. तो भारतीय संविधान से क्वेश्चंस लगातार आ रहे हैं, ये भी आपको हमारी rambaan बुक में बहुत अच्छे से मिलेगा सब। 1967 में, 1976 में ये जोड़ा गया था फंडामेंटल जो आपकी ड्यूटीज़ है, मौलिक कर्तव्य। ये पूछा गया था कि ये थोड़ा सा डाउट है, मैं आपको बता रहा हूँ, बायो थोड़ा सा मेरा वीक पॉइंट रहा है हमेशा से। तो plant releases carbon dioxide from, पौधे कार्बन डाइऑक्साइड किससे छोड़ते हैं, तो इसका आंसर मुझे नहीं पता, सभी लोग बताइएगा। वैसे फोटोसिंथेसिस ही होगा जहाँ तक मुझे नॉलेज है, फोटोसिंथेसिस होगा, जिसमें क्या होता है कि इसमें तो ऑक्सीजन ये लोग छोड़ते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं सभी कहेंगे, लेकिन ये जब कार्बन डाइऑक्साइड लेता है तो इसमें से थोड़ा बहुत पार्ट ये कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर भी छोड़ देता है, ठीक है। तो बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा इसका आंसर क्या होगा।
ये है महिला अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ होगा? तो इंडिया में होगा, कहाँ पर? मुंबई में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है अंडर 17 फीफा वर्ल्ड कप, याद रखिएगा। वो भी किसका? वुमेन्स का। तो यह कहाँ आयोजन हुआ है इसका? इंडिया में, कहाँ पर? मुंबई में। उसके बाद देखिए निर्मला सीतारमण जी ने, जो अपनी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इन्होंने क्या किया है कि फोर्टी सेवेंथ जीएसटी मीटिंग कहाँ हेल्ड करी है? तो चंडीगढ़ में फोर्टी सेवन जीएसटी मीटिंग बैठाई थी इन्होंने और अटेंड करी थी। उसके बाद महेंद्रगिरी पहाड़ियाँ, ज्योग्राफी से पहाड़ियों से और रिवर्स से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो पहाड़ियों और रिवर्स का भी पूरा rambaan में अच्छे से दे रखा है, आपको पढ़ सकते हैं वहाँ से आप लोग। और जो लोग नहीं परचेस कर सकते हैं उनको हम लोग स्क्रीनशॉट भी देंगे, परेशान होने की कोई बात नहीं, आप लोग की तैयारी होनी चाहिए, सिलेक्शन मिलना चाहिए। उसके बाद महेंद्रगिरी पहाड़ियाँ कहाँ स्थित हैं? उड़ीसा में स्थित हैं। पूछा गया था कि एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी कि निरपेक्ष अपवर्तनांक अपवर्तनांक का मान क्या होता है? तो हमेशा एक से बड़ा होता है अपवर्तनांक। आगे हम लोग पढ़ते हैं कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है पंचकुला हरियाणा में इसका आयोजन किया गया था। दूसरा है विद्युत धारा के लिए कौन सा हमेशा के लिए कौन सा करंट, एक मिनट सॉरी मैं ज़्यादा जल्दी में हूँ, देखिए कौन सा वायर यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रिक वायर उसमें, ठीक है, कौन सा मटेरियल होता है वो? तो इलेक्ट्रिक वायर में कौन सा मटेरियल होता है? कॉपर के तार अधिकतर यूज़ किए जाते हैं। सब बच्चे ऑप्शन बता रहे थे नाइक्रोम और आपका आपका नाइक्रोम था, टंगस्टन था, ये सारे ऑप्शंस में थे, बट कॉपर्स के वायर हमेशा देखिए बिजली प्रवाह के लिए यूज़ किया जाता है। उसके बाद देखिए विश्व अर्धभूमि दिवस कब मनाया जाता है? ये तो आपको पता है टू फरवरी को मनाया जाता है सबको, लेकिन इस बार क्या पूछा था, इसने पूछा था कि उसकी थीम क्या होगी, उसका विषय क्या था। तो उसका विषय था wetlands action for people and nature, wetland action for people and nature. ये मैंने आपको पढ़ाया था जब करंट का सेशन करा रहा था, तो मैंने कहा भी था बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार का ये। गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कब हुई थी? अब आप लोग थोड़ा सा अंदाज़ा लगाइएगा एनालिसिस से कि जैनिज्म से देखिए क्वेश्चंस लगातार बन रहे हैं, बुद्धिज्म से क्वेश्चंस लगातार बन रहे हैं, बन रहे नहीं बन रहे सभी लोग। एनालिसिस इसीलिए तो होता है कि आप लोग एनालाइज करें कि कहाँ से क्वेश्चंस बन रहा है, लास्ट टाइम पे हम लोग कहाँ से पढ़ लें कि अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें, इसीलिए एनालिसिस होता है। किस रंग का सबसे अधिक विचलन होता है, यानी मोस्ट डेविएशन कौन से कलर का होता है? तो वॉयलेट कलर का होता है, और सबसे कम किसका होता है? रेड का। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं क्या क्वेश्चन पूछा था कि पंथलास क्या है। पंथलास एक आपको टर्म दे रखा था, पंथलास क्या है, पंथलासस ये क्या है, जो एक एरिया होता है किसका, ओशन का एक एरिया होता है। ये मान लीजिए एक ओशन है जो बड़े बड़े कॉन्टिनेंट्स हैं, सुपर कॉन्टिनेंट्स हैं, सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं जैसे, उनसे सराउंडेड हो, उनसे घिरा हो जैसे जो समुद्र ओशन, उसको क्या कहते हैं, पंथलासा कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब हम लोग। एग्जीक्यूटिव पावर किसके अंडर में रहती हैं, यानी कि जो आपका कार्यपालिका है उसका हेड कौन होता है? तो उसका हेड कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। तो आज हमारा सेशन यहीं खत्म होता है गाइस। जितने क्वेश्चंस हमें मिले थे सारे ही रियल और जेन्युइन क्वेश्चन थे, काफ़ी मेहनत करके आप लोग तक हमने पहुंचाया है ताकि आप लोग का एग्जाम आगे जिनका पेपर है अच्छा हो और जो लोग करके आए हैं उनको अपना पता चल सके कि कितने सवाल सही किए हैं, क्या गलती करे हैं, ताकि आगे जो भी पेपर देंगे उसमें वो लोग अच्छा परफॉर्म कर सकें। एनालिसिस से कुछ ना कुछ हम सीख लेते हैं। जिनका भी गलत क्वेश्चन हो गया कोई बात नहीं है, आगे बहुत से मौके आपको मिलेंगे, उसमें गलती नहीं करनी है, गलतियाँ तो सबसे होती हैं। बाकी जिनका आगे पेपर है उनको बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल को जरूर लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आप तक हम लोग पहुंचा सकें।